मैं आपने मुझे मोका दे इसके लिए धन्यवाद मैं अपने व्यक्ति का जीवन में मेरे आज भी याद है मेरी माने एक बार मुझे से कहा कि मेरे मामा बहुत गोरव साली है कि उनकी बिटिया ने उनको प्लेन का सफर करा दिया क्योंकि हम गाउं से आते हैं किसान परिवार से हैं तो हर चीज की हमारे लिए एहमियत है मैंने भी यह तैगे दा है कि मैं अपनी सेलरी से अपनी मा को एक बार हवाजाज का सफर जरूर कराऊंगा अब हालात ऐसी हैं आप बैतर जानते हैं हमने देश भी जानते हैं सब लोग हैं उसकी वएसे कि गरीब आदमी सफर नहीं कर सकता है गरीब आदमी तो ट्रेन में इसी के डब्बें सफर नहीं कर सकता है इस तरह के हाला तो मेरी मंतरी जी से मांग है कि कोई व्यवस्ता ऐसी की जाए कि जो क्रोड़ों महिलाई देश की हैं क्रोड़ों परिवार ऐसे ज बहुत ज्यादा ध्यान रखने की ज़रुत है कई बार हात्से हुए certains में गोर करना है संसा जहतर एरपोर्ट जो हैं offenders हो गए और प्रिब array होने की वज़े से करमचार्यों का सोचन होता करमचार्यों को कि हमारे के रिरोजगारी होते हैं तो करमचारियों को वहां काम करने में जो सेलरी मिलती है उसमें एक बार का टिकट भी नहीं आता कहीं जगा पर तो मेरी आप से आगरे है कि जिन लोगों जो प्राइवेट हो गये वहां भी सेलरी कम से कम नियुंतम वितन इतना होना चाहिए 20,000 रुप है कि वह अपने परिवार का भी और सफर भी हो कभी कर लें ऐसा मुखा भी उन्हें मिलना चाहिए साथ-साथ प्राइवेट होने की वएसे सेस्टी बच्चों को नोकरी मिल जाती थी वह भी जिरोगी तो मेरी आप से आगर है कि अगर प्राइवेट भी हो गया तो उन से भी कह जाए कि कमजोर वर्गों की लोग बच्चों को मुखा दिया जाए सासाथ नगीना में जहां जिससे में जिन्होंने मुझे चुनके बेजा मैं उनका धन्यवाद करता हूँ छित्र का वहाँ एरपोर्ट में और लंबे समय से उनकी मांग वहां पाइलर्ट ट्रेनिंग कुल भी वहां खोलना चाहिए क्योंकि गरामिन शेत्रों की परतिबाओं को नकारना नहीं चाहिए सासाथ मेरा जिला जो है सारनपुर वहां एरपोर्ट पुराना है वो डिफेंस का है सरसाव हमें लेकिन वहां से पैसेंजर जो है यात्रा के लिए कोई सुहिदा नहीं और और सासाथ एक जगह है छुटमलपुर करांतिकर जगह है जहां हम पैदा हुए करांतिकर जगह है ही वो सर तो वहां पर भी हवाई पट्टी की जो है अस्थापना जो है सरकार को करांच है हमारे लोगों को चुटमलपुर के लोगों को बहुत अच्छा लाइए और आपके साथों के आदिलान चाहता हूं एक समय था कि आप पर भी दो मेंबर पर्लामेंट थे आज आपकी सरकार है आपको तीसी चोथी बार मौका मिला आए अगर हम लोग भी ग्यान में का ग्यान की कमी थोड़े हैं किसी में ऐदर रानी के पेट से राज़ा पैदा होता या क कोई मांके बेट सीख किया था हम तो संगस करके हैं पंदरा पंदरा साल तो जब हमें मौका ने मिलेंगा अपनी बात दिन अखपाएंगे तो हमारी बात कैसे पहुंचेगी साथ-साथ मेरा आप से आगरेस है यह मेरी मांग नहीं है यह पंजाब के लोग देश के प्रदान में का जब पंजाब गए कि हम जालंदर में जो एरपोर्ट है आदमपुर में कि हम उसका नाम सद्गुर अवदार जी महराज के नाम पर करेंगे लेकिन साथ-साथ मेरी मांग भी है मैं पुने इस बात को दोराओंगा सर कि गरीब लोग मैं गाओं में जाता हूं बिटिंगों में जाता हूं पूछता हूं मैं लाओं से कभी हवाजाज सफर किया मैं लाखों लोगों से मिल चुगा आध तक गरीबों ने हाथ नहीं उठाया सर क्योंकि सर इस देश में आर्थिक गयर परावरी बहुत बड़े पैमाने पर इस बात का ध्यान जो है सरकार को रखना चाहिए और अगर सरकार नहीं रखती है तो वो सरकार सर गरीबों की नहीं हो सकती है नोजवान जो है मंतरी सरकार ने दिये हैं और मुझे उम्मीद है कि एक नोजवान दूसे नोजवान के दर्द को और गरीबों के दर्द को और ग गरीब परिवार आपको प्राथना करें दुआ करें कि आपने उनको यह मुखा दिया वरना आज भी पैदा होता है भारत में और गरीबिये में मर्चा पाजारों साल चला अभी आजादी के 75 साल बाद भी अगर यह नहीं हो पा रहा है तो इस पर हमें गौर करना चाहिए कि य नहीं हो पा रहा है कई सीनियर साती हमारे यहां है मैंने उनको प्लेंच लाते पूदेखा मेंबर फार्समेंट होते भी मेरा विश्वास है कि अगर इधर से भी और इधर से भी सब लोग जंता की विस्वें सोचेंगे तो जंता की जिंदगी आसान होगी जो कि अभी नहें थे विश्वास है कि प्राइबिट प्राइबर से टो विशव को मुईलां चाहिए सुन होगे rajner Ikula मैं एक यहें सब लोगां सब्हें रोग में सब रहें के मिलके बचलना चाहते है यह जब आपका धन्यवाद करूँ आप पूरे सर और क्योंकि हम ही कौरम पूरा करते हैं सर देख लिए अप हमें बैटे कौरम पूरा करते हैं हमें विस्वास है अपने देश की पार्लेमेंट पे कि आज नहीं तो कल इस पार्लेमेंट से गरीबों के लिए कानून बनेंगे और मेत्रों में काम कराने का हूं धन्यवाद